Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plants space. जैसे कि दिवाली आ चुकी है तो आज हम शेयर करेंगे एक DIY. अगर आपको अच्छा लगे तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके लिए हमें चाहिए होगा कोई भी वेस्ट कार्डबोर्ड बॉक्स, जो कि सबके घर में मिल ही जाते हैं। स्वीट बॉक्स है या Shopping में बॉक्स काफ़ी मिल जाते हैं, तो उनका आप रीयूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से स्क्वायर शेप में हम ये पीसेस कट कर लेंगे। ये एट पीसेस हैं और अब हम लेंगे एक फोम, जो कि सभी के घर में मिल जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है इसको रखना। इसको भी हम इन्हीं के नाप में कट कर लेते हैं। अब हमें चाहिए होगा कोई ब्राइट कलर में फैब्रिक, जो कि आप कोई भी वेस्ट फैब्रिक ले सकते हैं। कोई वेस्ट सूट है या कोई शर्ट है जो कि पुरानी हो चुकी है और किसी के काम की नहीं है, तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो कलर है काफ़ी ब्राइट है और इसी का ही हम यूज़ करने वाले हैं। तो इसको भी उन्हीं स्क्वायर पीसेस के शेप में कट कर लेंगे साइज़ में। और अब हमारे पास फोम, कार्डबोर्ड और फैब्रिक के पीसेस पूरे हो चुके हैं। अब हम इन तीनों पीसेस को एक साथ रखेंगे और जो फैब्रिक है उससे हम इन दोनों को कवर कर देंगे। तो इसके लिए हम ग्लू ले सकते हैं, फैब्रिक ग्लू ले सकते हैं या फेवी बॉन्ड ले सकते हैं या जो ग्लू गन होती है उसका यूज़ आप कर सकते हैं। तो इसकी हेल्प से हमने इस तरह से यहाँ पर जो फैब्रिक था उसको पेस्ट कर दिया है और जो एक्स्ट्रा इसमें साइड से इसके जो एजेस हैं उनको आप कट कर दीजिए और इनको फिर से आप ग्लू से इस तरह से पेस्ट कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, ये अपनी जगह से एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाएगा और एकदम सेट हो जाएगा। और इसको कवर करने के लिए फिर से हम इसके बैक साइड में जो एक वाइट कलर का कार्डबोर्ड बॉक्स हमने कट किया था उसको हम पेस्ट कर देंगे। तो अभी दूसरा तरीका आपसे शेयर करते हैं। जो पीसेस हमें कट करने पड़े थे साइड से, तो उसको आपको कट ना करना पड़े और पेस्ट करने में कोई परेशानी ना आए, तो इसके लिए आप इस तरह से साइड में कट्स लगा सकते हैं, जिससे ये बहुत आसानी से यहाँ पर थोड़ा सा सेट हो जाता है। ये तरीका भी बहुत अच्छा लगा, लेकिन ये तब हो पाता है जब आप प्रैक्टिस करते रहते हैं। देखिए कितने सारे पीसेस बन चुके हैं। तो जैसे हमने सिंगल कलर लिया है यानी ऑरेंज कलर, आप इसकी जगह orange, red, blue, green, yellow इसका कॉम्बिनेशन भी बना सकते हैं। तो अभी हमने आपको बताया नहीं है कि हम बनाने क्या जा रहे हैं। तो ये एक गार्लैंड बन रही है, यानी कि जो तोरण होती है आप डेकोर पीस के तौर पर इसको यूज़ कर सकते हैं। जो आपका डोर है उसके साइड में आप इसको हैंग कर सकते हैं। ये हैंगिंग स्ट्रिंग्स बनाने जा रहे हैं हम, तो इसके लिए ये हमने कुछ पीसेस तैयार कर लिए हैं। आप इस तरह का कोई प्लेन फैब्रिक भी ले सकते हैं, उस पर कलर कर सकते हैं या उस पर आप एम्ब्रॉयडरी कर सकते हैं। तोरण में एक चीज़ और यूज़ हो सकती है, वो है इस तरह की जो खाली रील्स होती हैं, यानी कि जो सिलाई मशीन में रील यूज़ होती है, जब वो खाली हो जाती है तो आप उसको फेंके ना और उसका रीयूज़ आप बहुत सी जगह पर कर सकते हैं, जो कि आज हम इनको यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर जो क्रीम फैब्रिक है उससे हम इन रील्स को जो खाली हो चुकी हैं, एक तरह से पाइप ही है ये खाली, तो इसको हम कवर कर देते हैं। कोई भी क्लोथ पीस आप ले सकते हैं या इस पर आप कलर भी कर सकते हैं। तो फिलहाल हमने इस तरह से इसको भी यहाँ पर ग्लू की हेल्प से पेस्ट कर दिया है। और अब एक थ्रेड लेते हैं। थ्रेड में आप ऊन ले सकते हैं या कोई भी मोटा धागा ले सकते हैं।
अब सुई धागे की हेल्प से हम इन सबको ऐड करते जाएंगे, जिसमें जो ये पाइप था उसको हमने सुई की हेल्प से धागे में ऐड किया है और जो ये हमने पीसेस तैयार किए थे इसको ग्लू की हेल्प से हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। आज की वीडियो शेयर करने का हमारा जो पर्पस था वो यही था कि आप कम से कम प्लास्टिक का यूज़ करें और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को रीयूज़ करें, या जो ज़रूरतमंद लोग हैं जो चीज़ें सामान बनाकर बेचते हैं और DIY करते हैं उनको सेल करते हैं, या मिट्टी के बर्तन या मिट्टी के जो दिए हैं वो बनाकर सेल करते हैं, तो आप उनको लीजिए, उनसे आपकी दीपावली भी अच्छी होगी और दूसरों की भी दीपावली उनसे अच्छी होगी। तो तो आज की जो ये हमने हैंगिंग्स तैयार की हैं इसमें रीयूज़ हुआ है सभी चीज़ों का, जिसमें वेस्ट कार्डबोर्ड बॉक्स था, वेस्ट कुर्ती थी और इसमें वेस्ट जो रील खाली हो जाती हैं वो थी, और ये छोटे छोटे स्टोन्स थे जो कि हमारे पास बहुत साल से रखे हुए थे, तो इससे हमने थोड़ी सी डेकोरेशन कर दी है तो थोड़ा ब्राइट लगने लगा है। तो आज की ये तोरण या हैंगिंग स्ट्रिंग या गार्लैंड आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इसमें और भी कुछ आप अपनी तरफ से ऐड कर सकते हैं। ये जल्दी जल्दी में थोड़ा सा आइडिया आपसे शेयर करना था कि प्लास्टिक का कम से कम यूज़ करके आप चीज़ों का रीयूज़ करके डेकोरेशन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो हमें कैसी लगी ज़रूर बताइए। Thank you.